प्यारे बच्चों, स्वागत है आप सभी का। हम लोग पढ़ रहे हैं 12th class की फिजिक्स की dual nature of matter and radiation, और ये आज हमारा सेकंड लेक्चर है। पिछले लेक्चर में हमने फोटॉन्स के बारे में जाना था और आज का हमारा इंपॉर्टेंट आर्टिकल है experimental study, experimental study of photoelectric effect. प्यारे बच्चों, सबसे पहले हम जानेंगे photoelectric effect क्या होता है और फिर उसमें उसकी जो है एक्सपेरिमेंटल स्टडी करेंगे, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि कंप्लीट यूनिट जो है या पूरा जो एक्सपेरिमेंटल जो रिजल्ट्स होंगे वो हमें photoelectric effect के लॉज और आइंस्टाइन फोटो इलेक्ट्रिक इक्वेशन और तमाम न्यूमेरिकल्स के लिए काफ़ी हेल्पफुल रहने वाले हैं। और बहुत ही सिंपल वे में इसे आज हम समझेंगे। मैं एक स्टोरी से इसे कोरिलेट करूंगा जिससे कि आपके कॉन्सेप्ट जो है बिल्कुल क्रिस्टल क्लियर हो जाएंगे। तो चलिए सबसे पहले जान लेते हैं कि हमारा ये photoelectric effect होता क्या है। प्यारे बच्चों देखिए, ये तो आप जानते ही हैं कि सभी जो मेटल्स हैं या सभी सब्सटेंसेस हैं वो एटम्स के बने होते हैं और उनमें क्या होते हैं, उनमें इलेक्ट्रॉन्स होते हैं जो बाउंड स्टेट में होते हैं। इलेक्ट्रॉन्स, ये इलेक्ट्रॉन्स हैं, ये बाउंड है कुछ एनर्जी से। अब अगर हम इन्हें निकाल पाएँ, निकालेंगे कैसे? आसानी से तो निकलेंगे नहीं, कुछ तो हमें एनर्जी लगानी पड़ेगी। और अच्छी बात यह है कि हमारे पास एनर्जी के पैकेट्स हैं जिन्हें हम कहते हैं फोटोन, यानी कि लाइट। ये है हमारे पास सोर्स ऑफ लाइट, और ये किससे बने होते हैं? फोटोन्स से बने होते हैं। अगर हम इन फोटोन्स को, जिनकी एनर्जी सूटेबल है, इतनी तो है कि जितनी एनर्जी से ये इलेक्ट्रॉन जो है इन मेटल सरफेस में बाउंड है, इन्हें हम यहां से छुड़ा सकें, इन्हें यहां से निकाल सकें, तो ये है इलेक्ट्रॉन्स। जैसे ही ये फोटोन इन इलेक्ट्रॉन्स पे इंसिडेंट होगा, सूटेबल है, इसकी फ्रीक्वेंसी सफिशिएंट है, तो फिर ये इन इलेक्ट्रॉन्स को यहाँ से निकाल पाएंगे। और इन ये जो इलेक्ट्रॉन्स निकलेंगे ना, इस दौरान इन्हें हम फोटो इलेक्ट्रॉन्स कहेंगे और इस प्रोसेस को हम क्या कहेंगे? Photoelectric effect, यानी कि the phenomena by which the electrons emits from the metal surface when the light of suitable frequency और suitable energy incident on it is called photoelectric effect. समझ गए? These electrons are called Photo electrons. और प्यारे बच्चों आप जानते हैं rate of flow of electrons या रेट ऑफ फ्लो ऑफ चार्ज क्या होता है? Electric current. तो इन इलेक्ट्रॉन्स की वजह से जो करंट बनेगा उसे हम कहेंगे फोटो इलेक्ट्रिक करंट। तो आप साथ-साथ नोट्स बनाएंगे, समझ गए हैं तो फिर आपके लिए बहुत इजी हो जाएगा। आप कहेंगे सर लिखेंगे तो सर नोट्स तो तब बनाएंगे जब आप लिखेंगे। तो चलिए मैं आपको लिख देता हूं यहाँ पर जो मैंने अभी बताया है photoelectric effect के बारे में। इस सबको एक लैंग्वेज दे देते हैं, यानी कि the phenomena by which the electrons emit from metal surface is called photoelectric effect. इस फिनोमिना को जिससे ये इलेक्ट्रॉन्स इसमें से निकलते हैं, जब ये लाइट सूटेबल फ्रीक्वेंसी की किसी मेटल सरफेस पे गिरती है तो उसे क्या कहते हैं? Photoelectric effect. और इन इलेक्ट्रॉन्स को क्या कहते हैं? The electrons emitted are called photo electrons. अलग से भी आपसे पूछ लें कि what are the photo electrons, तो फिर आप ये बताएंगे। और इन फोटो इलेक्ट्रॉन्स की वजह से जो करंट बनता है उसे हम कहते हैं photo electric current. The electric current due to these photo electrons is called photoelectric current. ये कुछ बेसिक सी बातें हमें photoelectric effect के बारे में, फोटो इलेक्ट्रॉन्स और फोटो इलेक्ट्रिक करंट के बारे में पता चल गया। अब हम एक काम करेंगे, पूरी एक एक्सपेरिमेंट परफॉर्म करते हैं जिससे हमें पता चल जाएगा कि ये हमारा जो फोटो इलेक्ट्रिक करंट है ये लाइट की किन-किन चीज़ों पर डिपेंड करता है, कि लाइट की इंटेंसिटी, लाइट की फ्रीक्वेंसी या फिर कोई और दूसरे फैक्टर्स हैं, हम उनकी भी बात करेंगे। एक बार जब हमें ये पता चल जाएगा तो फिर हमें photoelectric effect के कॉन्सेप्ट को समझना और लॉज ऑफ photoelectric effect और तमाम जो क्वेश्चंस एग्जाम में पूछे जाएंगे उनके बारे में, उनके आंसर्स हम।
एक्सपेरिमेंट, जैसे ही एक्सपेरिमेंट का नाम आता है तो देखिए आपने प्रैक्टिकल किए होंगे। सबसे पहले अपरेटस, भाई हम किन चीज़ों के साथ ये एक्सपेरिमेंट करेंगे वो देखेंगे, फिर प्रोसीजर और उससे फिर कुछ ऑब्जर्वेशंस और कंक्लूजन यानी कि रिजल्ट, यही तो स्टेप होती है ना। तो चलिए हम सबसे पहले अपरेटस देख लेते हैं। तो इसमें अपरेटस मैं यहाँ लिस्ट बनाता जाऊंगा, उधर बनाते जाते हैं। तो चलिए एक एक करके सबसे पहले देखिए इसमें हमें क्या-क्या चाहिए। इसमें हम एक हार्ड ग्लास ट्यूब लेते हैं जो इवैक्यूएटेड है, वैक्यूम है जिसके अंदर, यानी जिसके अंदर से हवा को निकाल दिया गया है। कैसे? ग्लास ट्यूब, ये हार्ड ग्लास ट्यूब है विद ए क्वार्ट्ज विंडो। ये देखिए ये क्वार्ट्ज विंडो है। इनका हर चीज़ का अपना एक सिग्निफिकेंस है, ये क्यों कर रहे हैं। इसमें हम दो मेटल के इलेक्ट्रोड्स जो है वो लगा रहे हैं। ये देखिए ये लगा दिए। यहाँ एक सोर्स ऑफ लाइट है, ये सोर्स ऑफ लाइट है जिसकी इंटेंसिटी को हम चेंज कर सकते हैं, जिसकी फ्रीक्वेंसी को हम चेंज कर सकते हैं, ठीक है। और ये लाइट का सोर्स है। और ये देखिए यहाँ पर हम एक और काम कर रहे हैं, एक पोटेंशियल डिफरेंस लगाएंगे इन दोनों इलेक्ट्रोड्स के बीच में, यहां से ये देखिए, और यहां पर ये बैटरी का ये देखिए नेगेटिव टर्मिनल हम यहां से जोड़ रहे हैं इस, इस इलेक्ट्रोड पर। और आपको एक और मैं बात बताऊं कि हम इसकी पोलरिटी को रिवर्स कर सकते हैं। यहां पर ये की लगा देते हैं और ये देखिए ये हमारा एक पोटेंशियल डिफरेंस लगाने के लिए, और करंट बनेगा ना, उस करंट को हम मापने के लिए एक एमीटर लगा देते हैं जो देगा हमें फोटो इलेक्ट्रिक करंट। और इन ये पोटेंशियल डिफरेंस कितना लगाया है उसके लिए हम एक यहाँ पर वोल्ट मीटर लगा देते हैं। ये वोल्ट मीटर है जो हमें देगा पोटेंशियल डिफरेंस इन दोनों इलेक्ट्रोड्स के बीच में। तो प्यारे बच्चों देख लीजिए, इस पूरे एक्सपेरिमेंट को परफॉर्म करने के लिए ये हमारा एक्सपेरिमेंटल सेटअप है। इसमें क्या-क्या है, ये तो है हार्ड ग्लास ट्यूब, यानी कि आप इसे इस तरह से लिखेंगे, इट कंसिस्ट्स ऑफ। ये 5 नंबर का क्वेश्चन हो सकता है और क्वेश्चन आपसे पूछेंगे कि explain in detail the experimental study of photoelectric effect. तो सबसे पहले इसमें क्या-क्या है देखिए मैं आपको बता देता हूं one one. A hard glass tube And hard glass tube having vacuum, जिसमें वैक्यूम है, एंड एक क्वार्ट्ज विंडो। ये देखिए प्यारे बच्चों, ये चीज आपके सामने दिखाई दे रही है ना। दूसरी टू इलेक्ट्रोड्स, एक इलेक्ट्रोड ये है और एक इलेक्ट्रोड ये है, ये भी लिख दीजिए। Two electrodes are enclosed in it, इसके अंदर दो इलेक्ट्रोड हैं वो लगा दिया हमने, नंबर थ्री। और क्या चीज आपको दिखाई दे रही है, देखिए यहां पर कि पोटेंशियल डिफरेंस, ये पोटेंशियल डिफरेंस है V, potential difference is applied with the help of this setup whose polarity can be reversed. मतलब इनकी पोलरिटी को हम बदल सकते हैं, जैसे पॉजिटिव नेगेटिव नेगेटिव पॉजिटिव, ये चीज़ हम लोग यहाँ कर सकते हैं, बदल सकते हैं। जैसे अभी हम यहाँ पर बैटरी का नेगेटिव लगाया हुआ है, यहाँ बैटरी का पॉजिटिव है, इसको हम एनोड कह देते हैं, इसको हम कैथोड कह देते हैं जनरली, और इसकी पोलरिटी को हम फिर रिवर्स भी कर सकते हैं। ये पूरा सेटअप हमारे पास है प्यारे बच्चों। तो ये कुछ मोटी मोटी चीज़ें आपने देख ली, ये तो मेन चीज़ तो आप छोड़ ही रहे हैं। ये देखिए नेक्स्ट एक और चीज़ लिख रहे हैं, source, a source of light whose intensity and frequency are very, ठीक है प्यारे बच्चे, ये देखिए ये कुछ चीजें हैं जो आपको दिखाई दे रही हैं। ये तो हो गया हमारा एक्सपेरिमेंटल सेटअप। अब हम प्रोसीजर हमारा क्या है भाई, हम लोग कर क्या रहे हैं वो चीज देख लेते हैं। तो प्यारे बच्चों देखिए, अब हम यहाँ इस प्रोसीजर को समझते हैं। हम लोग क्या देखेंगे, हमारे पास वेरिएबल है, इंटेंसिटी है, फ्रीक्वेंसी है, पोटेंशियल डिफरेंस, ये तीन चीजें हो गई। अब हम यहां पर देखिए, ये हमें फोटो इलेक्ट्रिक करंट देगा। ये पोटेंशियल डिफरेंस की हमने कितना पोटेंशियल डिफरेंस यहां लगाया है। अब सवाल ये है कि अभी फोटो इलेक्ट्रिक करंट कितना है, जीरो है। क्यों? कोई करंट इसमें है ही नहीं, हमने यहां पर लाइट डाली ही नहीं है। अब जैसे ही यहां पर हम लाइट इंसिडेंट करवाएंगे यहां पे, यानी कि इस कैथोड पर या इस मेटल इलेक्ट्रोड पर जब फोटोन गिरेंगे तो photoelectric effect होगा और इसमें से पैदा होंगे इलेक्ट्रॉन्स, यानी कि ये इलेक्ट्रॉन्स पैदा होंगे।
और ये इलेक्ट्रॉन्स जब इस इलेक्ट्रोड पर पहुंचेंगे एनोड पर, तो फिर बनेगा फोटो इलेक्ट्रिक करंट। इन्हें हम कहते हैं फोटो इलेक्ट्रॉन, जैसा मैंने पहले बताया था। अब हम क्या करेंगे कि ये जो फोटो इलेक्ट्रिक करंट है ना, इस पर इंटेंसिटी का क्या इफेक्ट है, फ्रीक्वेंसी का क्या इफेक्ट है और इस पोटेंशियल डिफरेंस का इफेक्ट क्या है, यही स्टडी करेंगे। यही हमारा एम है इस Experimental Study का। तो इस पूरी स्टोरी को समझने के लिए हम करेंगे क्या कि इन तीनों में दो दो चीजें, जैसे इंटेंसिटी का इफेक्ट देखेंगे तो फ्रीक्वेंसी और पोटेंशियल डिफरेंस को कांस्टेंट कर लेंगे और धीरे धीरे इंटेंसिटी को बढ़ाएंगे और फोटो इलेक्ट्रिक करंट नोट करते चले जाएंगे, एक ग्राफ खींच लेंगे ना, इस टाइप से ही हम फिर फ्रीक्वेंसी का इफेक्ट देखेंगे, फिर पोटेंशियल डिफरेंस का इफेक्ट देखेंगे। लेकिन इस पूरे सिस्टम को समझने के लिए एक छोटी सी कहानी का सहारा लेते हैं जो हम लोग जानते हैं। सपोज कीजिए हमारे पास ये एक कोई ज़मीन है, कोई ज़मीन है, मैं यहीं बना देता हूँ, और इस ज़मीन के अंदर बहुत सी ईंटें दबी हुई हैं, ऐसे इसमें ईंटें दबी हुई हैं। होगा क्या, इन ईंटों की सहायता से हमें कंस्ट्रक्शन करनी है। ये एक मल्टी स्टोरेज बिल्डिंग है और इस मल्टी स्टोरेज बिल्डिंग के अंदर हमें ये ईंटें निकाल निकाल के लगानी है। तो क्या करेंगे हम लोग, हम लोग यहाँ कुछ लोगों को लगाएंगे जो इन ईंटों को निकालेंगे। शर्त यह है कि जैसे ऐसे ईंट निकालते हैं तो एक टाइम में ये व्यक्ति एक ही ईंट निकाल पाएगा, जितने व्यक्ति लगाएंगे उतनी ही ईंटें निकलेंगी। एक काम तो ये है, ये लगा लिए। दूसरा, इनको यहां से ये इनको निकालेगा और कुछ हिम्मत बची रहेगी, ताकत बची रहेगी, एनर्जी बची रहेगी तो इनको फेंक देगा। और फिर ये इसको ले जाने वाला काम यहां पर दूसरी लेबर लगी हुई है, ये क्या करेगा, इनको यहां से और यहां पहुंचाएगा, ठीक है, ले जाने का काम करेंगे। एक और बात, जब मैं बात कहूं कि भाई हमें ज्यादा ईंटें निकालनी है जमीन से, तो हम क्या करेंगे भाई, ज्यादा लोग लगाएंगे, संख्या बढ़ानी पड़ेगी ना निकालने वालों की, और संख्या का सीधा मतलब होगा इंटेंसिटी से। एक बात तो ये समझ लो कि इंटेंसिटी का सीधा मतलब होता है नंबर। मैं लिख भी देता हूं कि इंटेंसिटी, ये लिख लो, इंटेंसिटी का मतलब होता है नंबर से, कि ये जो नंबर बढ़ाएंगे, कोई कहे भाई भाई नहीं कि इंटेंसिटी बढ़ाओ निकालने वाले की क्योंकि हमें ज़्यादा ईंटें चाहिए, तो वो नंबर है। दूसरी बात ये आएगी कि भाई उनमें एनर्जी नहीं है, व्यक्ति तो लगे हुए हैं निकालने वाले, लेकिन उनमें ताकत नहीं है, उनकी एनर्जी बढ़ानी पड़ेगी, तो फिर वो काम करेंगे फ्रीक्वेंसी। तो एक ये बात याद रखो प्यारे बच्चों, फ्रीक्वेंसी का मतलब होता है एनर्जी से।
फ्रीक्वेंसी बढ़ाएंगे तो इसका मतलब है इन लोगों की एनर्जी बढ़ाई, इनको खिला पिला रहे हैं। तीसरी बात है कि इनको ले जाने का काम कर रहा है हमारा पोटेंशियल डिफरेंस, टू मूव इन चीज़ों को, तो वो हमारा काम करेगा पोटेंशियल डिफरेंस। इनको ले जाना या इनको रोकना, ये काम करेगा हमारा पोटेंशियल डिफरेंस। चलिए ये चीज़ें हमारी समझ में आ गई, ये कहानी हमारी समझ में आ गई कि भाई हमें ईंटें यहाँ से निकालनी है, इनको लेके जाना है और हमें कंस्ट्रक्शन करनी है। अब हम आते हैं अपनी फिजिक्स की तरफ। ये तो एक छोटी स्टोरी है, इसको कोरिलेट करते चलेंगे। सबसे पहले देखिए, हम जानना चाहते हैं इंटेंसिटी का इफेक्ट, इफेक्ट ऑफ इंटेंसिटी। तो प्यारे बच्चों देखिए, इसमें हम लोग करेंगे क्या कि एक सूटेबल फ्रीक्वेंसी, सूटेबल फ्रीक्वेंसी का मतलब है भाई ऐसी जो इनमें से इलेक्ट्रॉन निकाल सके, ऐसे व्यक्तियों को जो इनमें से ईंटें निकाल सके, उनमें इतनी ताकत तो होनी चाहिए ना। सूटेबल का मतलब यही है, फ्रीक्वेंसी भी सूटेबल है और ले जाने वाले हैं, यानी कि ये जो पोटेंशियल डिफरेंस है जो इसको लेके जा रहा है वो भी सूटेबल हो, वो हमने अप्लाई कर देंगे। और फिर हम धीरे धीरे क्या करेंगे, इंटेंसिटी को इंक्रीज करेंगे और फोटो इलेक्ट्रिक करंट को नोट करते चले जाएंगे और फिर एक ग्राफ खींच लेंगे इंटेंसिटी और फोटो इलेक्ट्रिक करंट के बीच में कांस्टेंट फ्रीक्वेंसी और पोटेंशियल डिफरेंस पर, और उससे फिर कुछ कंक्लूजन मिलेगा। तो यही चीज़ मैं यहाँ देखना चाहता हूँ यहाँ पे, यानी कि सबसे पहले क्या करेंगे, अलाउ द लाइट, लाइट कह दीजिए फोटोन ऑफ सूटेबल, मैं सूटेबल वर्ड यूज कर रहा हूं यहां पर, सूटेबल फ्रीक्वेंसी एंड कांस्टेंट, मतलब फ्रीक्वेंसी को हमें बदलना नहीं है, एट कांस्टेंट पोटेंशियल डिफरेंस। ये जो पोटेंशियल डिफरेंस लगा रहे हैं वो भी कांस्टेंट, यानी इन दोनों चीजों को, फ्रीक्वेंसी को और पोटेंशियल डिफरेंस को हमने क्या कर दिया है, कांस्टेंट कर दिया है, यानी कि इनकी ताकत एक जैसी है सबकी, और ले जाने वाले जितने लगाए हैं बस उतने ही लगाएंगे। और धीरे धीरे फिर हम इनकी संख्या बढ़ाते चले जाएंगे, जितनी ज़्यादा संख्या यहाँ से हम निकालेंगे लगाएंगे उतनी ज़्यादा ईंटें निकलेंगी। धीरे धीरे इंटेंसिटी बढ़ाएंगे, इंटेंसिटी का मतलब नंबर, तो जैसे जैसे इंटेंसिटी बढ़ाएंगे हर फोटोन एक इलेक्ट्रॉन इमिट कर रहा है तो उनकी संख्या बढ़ेगी, और संख्या बढ़ेगी तो ज़्यादा फोटो इलेक्ट्रॉन्स एनोड पर पहुंचेंगे, ज़्यादा फोटो इलेक्ट्रिक करंट बनेगा। कोई बात नहीं, हम नोट करते जाएंगे, फिर एक ग्राफ खींच देंगे, मानी यही बात लिख रही है। नाउ जैसे ही increase increase the intensity of incident light, light and note down. और नोट क्या करना है, धीरे धीरे स्टेप में बढ़ाते जाएंगे इंटेंसिटी को और फोटो इलेक्ट्रिक करंट को नोट करते चले जाएंगे। एक्सपेरिमेंट कर रहे हैं प्यारे बच्चों। And note down the corresponding photoelectric current, photoelectric current को नोट करते चले जाएंगे। फिर क्या करेंगे, अब हमने नोट तो कर लिया, टेबल बन गया हमारे पास। Plot a graph between the intensity and photoelectric current at constant frequency and potential difference. ये लीजिए, ये भी करना पड़ेगा। Plot the graph between intensity and photoelectric current. इनके बीच में प्यारे बच्चों एक ग्राफ है। ग्राफ कैसा आएगा मैं आपको बता देता हूं। The nature of the graph is as shown. देखिए प्यारे बच्चों, वो देखते हैं कि ग्राफ आएगा कैसा। खुद ही सोचो, एक व्यक्ति लगा हुआ था, एक ईंट निकलेगी, दो लगा देंगे दो ईंटें निकलेंगी एक ही टाइम में, तीन लगा देंगे तीन ईंटें निकलेंगी, और जितने ईंटें निकलेंगी उतनी ही ज्यादा आगे पहुंचेंगी। एक फोटोन एक इलेक्ट्रॉन निकाला था, दो दो इलेक्ट्रॉन निकालेंगे, तीन तीन इलेक्ट्रॉन निकालेंगे। यानी कि जैसे जैसे हम इनकी संख्या बढ़ा रहे हैं इंसिडेंट फोटॉन्स की, यानी कि इंटेंसिटी, मैंने कहा था ना इंटेंसिटी का मतलब नंबर, तो वैसे वैसे फोटो इलेक्ट्रॉन्स बढ़ रहे थे, वैसे वैसे फोटो इलेक्ट्रिक करंट भी बढ़ेगा। तो कैसा ग्राफ आना चाहिए सोचिए भाई, ये बढ़ाने से ये बढ़ रहा है। जब चीज एक वेरिएबल के बढ़ाने से दूसरी चीज बढ़ रही हो तो कैसा ग्राफ आता है? बिल्कुल ऐसा ग्राफ है, नेचर ऑफ ग्राफ है। और इधर ले रहे हैं फोटो इलेक्ट्रिक करंट। ये देखिए ग्राफ कैसा आएगा वो देख लीजिए। जब हमने इंटेंसिटी बढ़ाई तो फोटो इलेक्ट्रिक करंट बढ़ा है, इस टाइप का ग्राफ, ऐसा ग्राफ आएगा, समझ गए। इसका सीधा मतलब है, देखिए जब इंटेंसिटी जीरो थी, यानी कि हमने लाइट इस पे डाली ही नहीं, तो फोटो इलेक्ट्रिक करंट कितना था, जीरो था। जब इतनी इंटेंसिटी हो गई तो फोटो इलेक्ट्रिक करंट इतना हो गया, जब इतनी तो इतनी हो गई। और इस तरह से हम देखेंगे कि फोटो इलेक्ट्रिक करंट जो है वो इंटेंसिटी के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है। यानी कि ये हमारा एक तरह का कंक्लूजन होगा यहाँ पे कि photoelectric current is directly proportional to the intensity of the incident light. ये चीज आप यहां लिख भी ले, Photoelectric current is directly proportional to, to intensity of incident light, यानी कि ये हमें पता चल गया। अब हम देखिए, इस बार तो हमने क्या किया था, फ्रीक्वेंसी को और पोटेंशियल डिफरेंस को फिक्स कर लिया था, कांस्टेंट कर लिया था, और धीरे-धीरे इंटेंसिटी को बढ़ाया और फोटो इलेक्ट्रिक करंट को नोट करते चले गए और हमारे पास इस टाइप का ग्राफ आ गया। अब हम दूसरा इफेक्ट देखेंगे। इस बार हम इंटेंसिटी को फिक्स कर देंगे और ये जो फ्रीक्वेंसी है ना, इसको इंक्रीज करेंगे, पोटेंशियल डिफरेंस को भी कांस्टेंट रखेंगे। हम देखना चाहते हैं कि इसकी फ्रीक्वेंसी का फोटो इलेक्ट्रिक करंट पर क्या इफेक्ट है। तो प्यारे बच्चों देखिए, फ्रीक्वेंसी का सीधा मतलब क्या हो रहा है, एनर्जी। यानी कि जैसे सपोज कीजिए हमने यहां पर दस आदमी लगा रखे हैं, दस ही रखेंगे, उनकी संख्या नहीं बढ़ानी इस बार। क्या करनी है, उनकी ताकत बढ़ानी, उनको खिलाना पिलाना है ताकि उनकी ताकत बढ़ जाए। और जब ताकत बढ़ेगी तो वो क्या करेंगे, एनर्जी ज़्यादा होगी तो क्या करेंगे, कुछ एनर्जी तो वो उसको निकालने में लगा देंगे और कुछ उनको इन ईंटों को आगे फेंकने में लगा देंगे। जब ये फेंक देंगे, बहुत तेजी से फेंकेंगे, तो जरा सोचिए कि वो थोड़ा जल्दी जाएगी तो ले जाने वाले को आसानी होगी, वो जल्दी यहाँ पहुंचा देगा, कंस्ट्रक्शन ज़्यादा होगी। कंस्ट्रक्शन का मतलब तो वही है ना, फोटो इलेक्ट्रिक करंट। भाई जितनी ज़्यादा ईंटें पहुंचेंगी, काम ज़्यादा होगा तो आउटपुट ज़्यादा होगी। आउटपुट हमारे पास ये करंट, फोटो इलेक्ट्रिक करंट है, यहाँ पर जितने ज़्यादा फोटो इलेक्ट्रॉन्स पहुंचेंगे उतना ज़्यादा करंट होगा। तो अब हम फ्रीक्वेंसी का इफेक्ट देख लेते हैं। आप साथ-साथ अपने नोट्स जरूर बनाते रहिए, बहुत ही इजी लैंग्वेज में है, हम लोग समझते हुए चल रहे हैं। तो आप इनका स्क्रीनशॉट लीजिए। अब प्यारे बच्चों हम लोग देखते हैं इफेक्ट ऑफ फ्रीक्वेंसी। फ्रीक्वेंसी का इफेक्ट देखना चाहेंगे तो इसमें हम लोग क्या करेंगे, वही बात, इस बार हम इंटेंसिटी को कांस्टेंट रखेंगे और पोटेंशियल डिफरेंस को कांस्टेंट रखेंगे और धीरे-धीरे इंसिडेंट लाइट की फ्रीक्वेंसी को इंक्रीज करेंगे। फ्रीक्वेंसी का मतलब सीधा समझ रहे हो ना आप, एनर्जी होता है, क्योंकि E equal to H mu होती है, म्यू बढ़ेगा तो फिर एनर्जी भी बढ़ेगी। यानी कि हम लोग क्या करेंगे, allow the light of constant intensity and at constant potential difference to incident on this metal surface and go on increasing the frequency of incident light and note down the corresponding value of photoelectric current. Plot a graph between the frequency and the photoelectric current as shown. और फिर उस ग्राफ कैसा आता है उससे हम कंक्लूड कर लेंगे कि हमारा ये सब कुछ क्या आ रहा है, यानी कि हम लोग लिखेंगे। फिर सुन लीजिए प्यारे बच्चों, यहाँ पर कांस्टेंट इंटेंसिटी और पोटेंशियल डिफरेंस पर हम धीरे धीरे फ्रीक्वेंसी को इंक्रीज करेंगे और फोटो इलेक्ट्रिक करंट को नोट करते चले जाएंगे। फिर हम फ्रीक्वेंसी और फोटो इलेक्ट्रिक करंट के बीच में एक ग्राफ खींचेंगे और फिर उस ग्राफ से देखेंगे क्या कंक्लूजन मिलता है, किस टाइप का ग्राफ आता है। ठीक है, चलिए मैं लिख देता हूं आपके नोट्स बनाने के लिए, यानी कि now allow the light of suitable frequency at constant intensity. Intensity को आपने कांस्टेंट कर दिया है, इंटेंसिटी का मतलब है संख्या से, जो फोटॉन्स की संख्या ना वो, एंड पोटेंशियल डिफरेंस, ये दोनों ही कांस्टेंट कर दीजिए। अब हम करेंगे क्या, go on increasing the frequency and note down corresponding value of photoelectric current. ठीक है, plot the graph between the frequency and photoelectric current. Plot the graph between frequency of incident light and photoelectric current. The nature of the graph is as shown. Graph कैसा आएगा वो देख लीजिए। The nature of graph is as shown. आप सोच जरा कि हम इनकी ताकत बढ़ा रहे हैं ना, ताकत बढ़ाएंगे तो ये निकालेंगे ईंटों को, जल्दी फेंकेंगे तो जल्दी पहुंचेंगे, यानी थोड़ा बहुत तो फोटो इलेक्ट्रिक करंट पर बढ़ना स्वाभाविक है। तो कैसा ग्राफ आएगा वो देख लीजिए प्यारे बच्चों। इधर हम ले रहे हैं फोटो इलेक्ट्रिक करंट और ये देखिए इधर हम क्या ले रहे हैं, फोटो इलेक्ट्रिक करंट, ठीक है। और इधर ले लेते हैं हम पोटेंशियल डिफरेंस ले लेते हैं जो कि कांस्टेंट है, उसका भी इफेक्ट हम यहाँ देख लेंगे। आप देखिए ग्राफ कैसा आता है। फ्रीक्वेंसी मान लो हमने म्यू वन ली हुई है तो उसका ग्राफ कैसे आएगा, ऐसा आएगा। जैसे जैसे फ्रीक्वेंसी बढ़ाएंगे ना तो फोटो इलेक्ट्रिक करंट ऐसे बढ़ेगा, फिर कांस्टेंट हो जाएगा। यानी कि यहाँ पर फ्रीक्वेंसी कितनी है, म्यू। ग्राफ ऐसे भी आएगा प्यारे बच्चों, ये पीछे की तरफ, ये है वी जीरो वन। फिर हमने फ्रीक्वेंसी को थोड़ा सा बढ़ाया तो क्या हुआ, फोटो इलेक्ट्रिक करंट थोड़ा और बढ़ा, लेकिन फिर कांस्टेंट हो गया। ये म्यू टू फ्रीक्वेंसी है। तो आप यहां से देख रहे हैं ये ये ऐसे आ गया, ये म्यू जीरो टू हो गई। यहां पर आप आप पॉइंट नोट कर सकते हैं। देखिए यहां पर एक पॉइंट नोट करने की बात आप देखेंगे कि जैसे ही फ्रीक्वेंसी बढ़ा रहे हैं, ये म्यू टू है is greater than mu one, ये देखिए। तो जैसे हमने जब फ्रीक्वेंसी को इंक्रीज किया तो फोटो इलेक्ट्रिक करंट इंक्रीज हो गया, थोड़ा सा हुआ, लेकिन जो मैक्सिमम है फोटो इलेक्ट्रिक करंट वो उतना ही रहता है। होएगा भी क्यों नहीं, आपने इनकी ताकत बढ़ाई है, लेकिन मान लो दस आदमी तो दस ही ईंटें तो निकालेंगे, बस वो थोड़ा निकाल के फेंक रहे थे, थोड़ा जल्दी फेंक रहे थे, तो क्या हुआ कि वो थोड़ा जल्दी पहुंच रहे थे इलेक्ट्रॉन्स यहाँ पे, तो फिर थोड़ा बहुत फोटो इलेक्ट्रिक करंट बढ़ गया, लेकिन मैक्सिमम पहुंचेंगे तो दस ही ना, क्यों एक टाइम में दस ही तो इलेक्ट्रॉन निकल रहे हैं, तो दस ही तो वहां पहुंचेंगे, दस से ज़्यादा तो होने से रहे, इसलिए मैक्सिमम जो फोटो इलेक्ट्रिक करंट है वो तो उतना ही रहेगा। तो प्यारे बच्चों यहां पर देखिए एक और बात है, ये पोटेंशियल डिफरेंस का भी कॉन्सेप्ट यहां रहा है कि जैसे जैसे हम फोटो पोटेंशियल डिफरेंस बढ़ाते हैं तो फोटो इलेक्ट्रिक करंट बढ़ रहा है। अब हम नेगेटिव में लगा दें, यानी इस पर अगर हम नेगेटिव इलेक्ट्रोड से जोड़ दें तो क्या होगा कि इस पर भी नेगेटिव और इलेक्ट्रॉन्स पर जो चार्ज होता है वो भी नेगेटिव ही होता है, तो ये इनको रिपेल करेगा, रिपेल करेगा तो धीरे धीरे वो पहुंचे ही नहीं। एक ऐसी स्टेज आ जाएगी जब बिल्कुल ही कोई इलेक्ट्रॉन यहां पहुंचेगा नहीं, कि ये सबको रोक देगा, तो उस केस में फोटो इलेक्ट्रिक करंट क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। यहां पर भी मैं वही बात कह रहा हूं। ये देखिए प्यारे बच्चों कि जैसे जैसे ये मिनिमम पोटेंशियल डिफरेंस है यहाँ पर, जहाँ फोटो इलेक्ट्रिक करंट जीरो हो जाता है, उसे आगे चल के देखिए हम कट ऑफ पोटेंशियल कहेंगे, स्टॉपिंग पोटेंशियल कहेंगे। एक तो ये पॉइंट है। दूसरा यहाँ फ्रीक्वेंसी का एक और कॉन्सेप्ट प्यारे बच्चों देखोगे कि हम फ्रीक्वेंसी को कम कर दें, मैंने कहा था सूटेबल वर्ड यूज कर रहे थे, अगर हम फ्रीक्वेंसी को कम कर दे जरा, देखिए कम करते चले जाएंगे, कम करते फोटो इलेक्ट्रिक करंट भी कम हो जाएगा, लेकिन एक एक ऐसी स्टेज आएगी कि उस पर फोटो इलेक्ट्रिक करंट हमारा बिल्कुल जीरो हो जाएगा। क्यों? क्योंकि इसकी फ्रीक्वेंसी इतनी कम कर दी आपने कि एक भी इलेक्ट्रॉन वो निकाल ही नहीं पाया मेटल सरफेस से, यानी कि आपने इनकी एनर्जी को, जो आदमी ईंटें निकाल रहे थे, इतनी कम हो गई, इतनी कम हो गई कि वो वहां से एक भी ईंट नहीं निकाल पाया। तो फिर क्या कंस्ट्रक्शन होगी, जीरो हो जाएगी ना कंस्ट्रक्शन हमारी यहाँ पे।
तो जब कोई इलेक्ट्रॉन ही नहीं निकलेगा, या यूं कहिए कि इतनी कम एनर्जी हो गई, इतनी कम फ्रीक्वेंसी हो गई कि वो एक भी इलेक्ट्रॉन नहीं निकाल पाया, तो फिर फोटो इलेक्ट्रिक करंट भी जीरो हो जाएगा। इस मिनिमम फ्रीक्वेंसी को, क्योंकि इससे नीचे तो फोटो इलेक्ट्रिक करंट जीरो हो जाना है, इससे ज़्यादा ही रहनी चाहिए, तो ये जो कम से कम फ्रीक्वेंसी है कि जिसके नीचे फोटो इलेक्ट्रिक करंट जीरो हो जाता है, उसे हम थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी के नाम से जानते हैं, यानी कि वो मैं लिख भी देता हूँ। और एक और चीज़ यहाँ पर प्यारे बच्चों साथ साथ देख ले, जब हम पोटेंशियल का इफेक्ट देखेंगे कि जैसे जैसे फ्रीक्वेंसी को इंक्रीज कर रहे हैं तो ये जो कट ऑफ पोटेंशियल है ना, ये इंक्रीज हो रहा है। The cut off potential increases with increasing frequency. जैसे म्यू वन थी तो कट ऑफ पोटेंशियल कितना था, इतना था, म्यू टू कर ली तो ये इतना हो गया। यानी कि अगर हम फ्रीक्वेंसी बढ़ा देते हैं तो हमें और ज़्यादा नेगेटिव पोटेंशियल यहाँ लगाना पड़ेगा उनको रोकने में, क्योंकि वो तेज जा रहे हैं, तेजी से जा रहे हैं, तो उनको रोकने के लिए भी हमें ज़्यादा पोटेंशियल डिफरेंस की जरूरत, ज़्यादा रिपल्सन की जरूरत पड़ेगी। इसलिए हमें पोटेंशियल डिफरेंस नेगेटिव डायरेक्शन में, विपरीत डायरेक्शन में लगाना पड़ेगा, बढ़ाना पड़ेगा। तो वो पॉइंट भी देख लीजिए, यहाँ पर आप देख रहे हैं। और अगर एक ग्राफ खींचना चाहें हम यहाँ पर पोटेंशियल डिफरेंस, ये देखिए तो कैसा ग्राफ आता है, ये देखिए। एक तरफ हम क्या ले लें, ये देखिए बेटा मैं यही बता देता हूं आपको, इधर हम कट ऑफ पोटेंशियल ले रहे हैं और इधर हम ले रहे हैं फ्रीक्वेंसी, मान लो फ्रीक्वेंसी। तो ये ग्राफ कुछ ऐसा है, जैसे जैसे फ्रीक्वेंसी को इंक्रीज करेंगे वैसे वैसे कट ऑफ पोटेंशियल भी हमारा बढ़ता जा रहा है। और ये जो मिनिमम फ्रीक्वेंसी है ना यहाँ पे, इस मिनिमम फ्रीक्वेंसी को हम कहते हैं थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी। तो दो बातें प्यारे बच्चों यहां पर नोट करने की मैं अभी लिख भी दूंगा यहां पर। पहला पॉइंट तो ये है कि there is a minimum negative potential given to this anode so that photoelectric current becomes zero is called stopping potential या कट ऑफ पोटेंशियल कहते हैं। दूसरी यहां पर एक और पॉइंट आ रहा है कि there is minimum frequency below which photoelectric current becomes zero. क्यों जीरो, वो मैंने बता ही दिया, क्योंकि कोई इलेक्ट्रॉन ही नहीं निकल पाएंगे, इसकी एनर्जी इतनी है कम है, इस, इस फोटोन की जो इसके ऊपर गिर रहा है, जो इलेक्ट्रॉन बाउंड है ना, उसको वो नहीं निकाल पा रहा है, तो फिर फोटो इलेक्ट्रिक करंट क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। चलिए आप, मैं इन दोनों बातों के बारे में लिखूंगा, आप एक बार स्क्रीनशॉट ले लीजिए।
कट ऑफ पोटेंशियल, या फिर प्यारे बच्चों ये हम स्टॉपिंग पोटेंशियल भी कहते हैं, स्टॉपिंग पोटेंशियल। और ये डेफिनेशन अभी अभी मैंने आपको बता दी थी। क्या है ये? मिनिमम नेगेटिव पोटेंशियल। देखिए इसको नेगेटिव देंगे तो ही तो इन इलेक्ट्रॉन्स को रोकेंगे। The minimum negative potential given to this anode, जिसको हम so that photoelectric current become zero, is called stopping potential या कट ऑफ पोटेंशियल। वही मैं लिख रहा हूं, minimum negative potential given to anode, photoelectric current becomes zero is called stopping potential. Potential it is, और इसे हम कट ऑफ पोटेंशियल भी कहते हैं। It is denoted by V naught. और जैसा कि अभी अभी मैंने पहले बताया भी था आपको कि ये किन चीज़ों पर डिपेंड करता है, ये फ्रीक्वेंसी पर डिपेंड करता है। अभी हमने देखा था ना, एक तरफ अगर हम फ्रीक्वेंसी ले लें, किसकी फ्रीक्वेंसी, ये जो इंसिडेंट लाइट है, फोटोन है उनकी, और दूसरी तरफ हम स्टॉपिंग पोटेंशियल ले लें, तो पता हमारा ग्राफ कैसा आएगा। अभी बताया था आपको, ये ग्राफ कुछ ऐसा आता है। और इस, इसका मतलब है with increasing frequency stopping potential increases. बात भी है मोटे तौर पर समझो प्यारे बच्चों कि जब इनकी फ्रीक्वेंसी बढ़ाएंगे तो ये इन इलेक्ट्रॉन्स को निकाल के तेजी से फेंकेंगे, तेज जाएंगे तो उनको रोकने के लिए हमें ज़्यादा एनर्जी चाहिए। लेकिन जरा सोचिए दूसरे शब्दों में कि अगर हम फ्रीक्वेंसी को तो कांस्टेंट रखें लेकिन इंटेंसिटी बढ़ा दें, यानी कि यहाँ पर एक जैसे दुबले पुतले से बच्चे थे या व्यक्ति थे जो इन ईंटों को निकाल रहे थे, उनकी हमने संख्या बढ़ा दी। पहले यहाँ पर 10 थे, फिर हमने 15 कर दिए, फिर 20 कर दिए, लेकिन उससे हमारे स्टॉपिंग पोटेंशियल पर क्या फर्क पड़ेगा, यानी इंटेंसिटी का भी कोई इफेक्ट है क्या स्टॉपिंग पोटेंशियल में? 10 के बजाय मान लो 20 इलेक्ट्रॉन्स जा रहे हैं तो क्या उतना ही नेगेटिव पोटेंशियल काफ़ी है?
इस इलेक्ट्रोड को या बढ़ाना पड़ेगा। जरा सोचो कि 10 ईंटों की बजाय 15 ईंटें फेंक रहे हैं, लेकिन एक ही स्पीड से फेंक रहे हैं, तो क्या उनको रोकने के लिए, ताकि कोई भी ना पहुंचे वहां पर, क्या हमें ज़्यादा लोग लगाने पड़ेंगे उधर या कम? यानी कि मैं ये कहना चाहता हूं कि इंटेंसिटी का इफेक्ट क्या है। यहां से देखिए प्यारे बच्चों, इस एक ग्राफ से थोड़ा पता चल जाएगा आपको। इधर हम ले रहे हैं फोटो इलेक्ट्रिक करंट और ये देखिए यहां पर हम ले रहे हैं पोटेंशियल डिफरेंस। यहां से V, ये देखिए, ये है हमारी इंटेंसिटी I1। जब हमने इंटेंसिटी बढ़ाई तो फोटो इलेक्ट्रिक करंट भी बढ़ा। ये है I2, इस टाइप का ग्राफ आएगा जब आप प्लॉट करेंगे, और यहाँ I2 is greater than I1। लेकिन ये देखिए जब पीछे की तरफ हम प्लॉट करते हैं तो ये है हमारा स्टॉपिंग पोटेंशियल। जब इंटेंसिटी ज़्यादा थी तब भी ये देखिए ये यहीं पर आ रहा है, यानी कि स्टॉपिंग पोटेंशियल जो है वो इंटेंसिटी पर डिपेंड नहीं करता। ये बात आपसे एग्जाम से पूछी जा सकती है। ग्राफ कुछ इस तरह का आ रहा है, ये हमारी Experimental Study कह रही है कि stopping potential is independent of the intensity but depends on frequency. Frequency के बढ़ाने से तो बढ़ेगा, लेकिन इंटेंसिटी के बढ़ाने से इस पर कोई फर्क नहीं पड़ेगा। It does not depend on the intensity. ये चीज आ गई आपको। अब एक और बात मैंने आपको बताई थी जो बार-बार आपसे पूछी जा सकती है कि ये हमारी थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी क्या है। मैं उसको भी लिख दे हूं, हालांकि मैंने आपको उसके बारे में बता दिया है। यहां पर क्या है कि हम इसकी फ्रीक्वेंसी को कम करें तो कहीं ना कहीं जाकर के जब कम करते चले जाएंगे तो फोटो इलेक्ट्रिक करंट जीरो हो जाएगा और उस फ्रीक्वेंसी को हम कहेंगे थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी। किसके लिए? उस मेटल सरफेस के लिए, क्योंकि हो सकता है किसी दूसरे सरफेस में से वो जो फोटोन है वो इलेक्ट्रॉन इजेक्ट कर दे, क्योंकि उसमें जो इलेक्ट्रॉन है वो कम एनर्जी से बाउंड है तो वो उसमें से तो निकाल दे, लेकिन जहां वो टाइटली बाउंड है उनमें से वो नहीं निकाल पा रहा। तो ये जो थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी का कॉन्सेप्ट है ये मेटल टू मेटल वेरी करेगा। चलो मैं लिखता हूं, आप स्क्रीनशॉट लीजिए। थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी प्यारे बच्चों देखिए जान लीजिए, हम जानते हैं एनर्जी किसके बराबर है, एच म्यू के बराबर है। मैंने कहा था कि इस व्यक्ति की जो ईंटें निकाल रहा है इनकी अगर हम एनर्जी कम कर दें, इनको कुछ खाना पीना ही ना दे तो एनर्जी कम हो जाएगी। नतीजा क्या होगा कि थोड़ी देर बाद कहेंगे भी हम तो जी ईंट यहाँ से नहीं निकाल पाएंगे क्योंकि हमारे अंदर वो एनर्जी ही नहीं है।
तो कितनी कम से कम एनर्जी किसी मेटल सरफेस के लिए ताकि वो फोटो इलेक्ट्रिक करंट जीरो हो जाए, यानी कि minimum frequency below which no photo electrons emits from the metal surface. और जब ये निकलेंगे नहीं तो फोटो इलेक्ट्रिक करंट अपने आप जीरो हो जाएगा, उसे कहते हैं थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी, यानी कि the minimum frequency, minimum frequency below which, उसके नीचे no photo electrons emit from metal surface is called threshold frequency. समझ रहे हैं ना मेरे बात कि भाई हम कितनी मिनिमम फ्रीक्वेंसी कर दें ताकि ये इलेक्ट्रॉन एक भी ना निकाले या फोटो इलेक्ट्रिक करंट जीरो हो जाए, उसे हम थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी कहते हैं, जिसे हम म्यू नोट से लिखते हैं। हाँ, उससे ऊपर जैसे जैसे उनको एनर्जी देते जाएंगे, जैसे जैसे उनकी फ्रीक्वेंसी बढ़ाते जाएंगे तो एनर्जी बढ़ेगी, एनर्जी बढ़ेगी तो ये ईंटों को निकालेंगे, निकालेंगे और बढ़ा दोगे तो और तेज फेंकेंगे। सीधी सी बात वही है। अब एक और फार्मूला भी प्यारे बच्चों आप जानते हैं कि v किसके बराबर होती है, वेलोसिटी किसके बराबर होती है, म्यू लैम्डा के बराबर होती है। ये दोनों एक दूसरे के विपरीत हैं, यानी कि जो लैम्डा है ये किसके बराबर है, v by mu के। अब ये देखिए, आपने एक जो है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव में देखा था कि इधर वायलेट कलर आता है, इधर रेड कलर है, है ना, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्पेक्ट्रम में देखा था। इधर अगर हम वेवलेंथ लेते हैं तो सबसे कम वेवलेंथ होती है वायलेट कलर की, सबसे ज़्यादा वेवलेंथ होती है इधर रेड कलर की, फिर इधर इंफ्रारेड और दूसरे कलर्स आते हैं, इधर अल्ट्रा वायलेट वगैरह आते हैं ना, पूरा मैं प्रोसेस बना, ये सारी कहानी है। यहाँ उल्टा है, फ्रीक्वेंसी बढ़ेगी तो वेवलेंथ घटेगी ना, और अगर ये देखिए वेवलेंथ बढ़ेगी तो फ्रीक्वेंसी घटेगी, तो फ्रीक्वेंसी किसकी ज़्यादा है, वायलेट कलर की, रेड कलर की फ्रीक्वेंसी यहां पर कम है, वेवलेंथ किसकी ज़्यादा है, रेड कलर की। तो ये उल्टा नहीं हो गया। हमने कहा कि देखिए ये मिनिमम फ्रीक्वेंसी है जिसके नीचे फोटो इलेक्ट्रिक करंट जीरो हो जाता है या कोई फोटो इलेक्ट्रॉन इमिट ही नहीं होता। अब देखिए जब इसको कम करेंगे तो वेवलेंथ बढ़ेगी, तो ये देखिए ये है मिनिमम फ्रीक्वेंसी जिसे हम थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी कह रहे हैं, और ये है थ्रेशोल्ड वेवलेंथ। इसके नीचे जाते ही ये ऊपर जाएगी। तो अगर आपसे कोई उल्टा पूछ ले कि भाई थ्रेशोल्ड वेवलेंथ क्या है, तो क्या कहोगे? इससे ऊपर अगर किसी कलर की, किसी लाइट की वेवलेंथ हो जाती है तो फोटो इलेक्ट्रिक करंट जीरो हो जाएगा। तो आप क्या कहोगे? मैक्सिमम, ये भाई मैक्सिमम है। इससे ऊपर above which no photo electrons emit is called threshold wavelength. यानी कि आप ये लिखेंगे, अगर कोई पूछे भी थ्रेशोल्ड वेवलेंथ क्या होती है, थ्रेशोल्ड वेवलेंथ जिसको हम ऐसे लिखेंगे the maximum wavelength of incident light above which no photoelectrons electrons emit from metal surface is called threshold wavelength. लेकिन ये भी थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी, थ्रेशोल्ड वेवलेंथ, ये सब क्या है, ये किस चीज़ पे डिपेंड करते हैं? ये डिपेंड करते हैं मेटल के सरफेस पर। प्यारे बच्चों, ये कंक्लूजन इस एक्सपेरिमेंट के आपको मैं बता देता हूं क्या। सबसे पहली बात, इंटेंसिटी का इफेक्ट। जैसे जैसे इंटेंसिटी बढ़ाएंगे इंसिडेंट लाइट की कांस्टेंट फ्रीक्वेंसी पर, कांस्टेंट पोटेंशियल डिफरेंस पर, तो फोटो इलेक्ट्रॉन्स की संख्या बढ़ेगी और फोटो इलेक्ट्रिक करंट इंक्रीज होगा। ग्राफ स्ट्रेट लाइन आता है, यानी एक दूसरे के प्रोपोर्शनल। फ्रीक्वेंसी बढ़ाने से फोटो इलेक्ट्रिक करंट शुरू में थोड़ा बढ़ता है, लेकिन मैक्सिमम जो फोटो इलेक्ट्रिक करंट है वो फ्रीक्वेंसी पर डिपेंड नहीं करता। पोटेंशियल डिफरेंस की जहां तक बात है, पोटेंशियल डिफरेंस को बढ़ाने से फोटो इलेक्ट्रिक करंट बढ़ता है। पोटेंशियल डिफरेंस क्या काम कर रहा है? इनको ले जाने के काम। ये ले जाने का काम कौन कर रहा है? ये है पोटेंशियल डिफरेंस। भाई ये है पोटेंशियल डिफरेंस। और इनकी संख्या किस, ये जो निकाल रहे हैं ना ईंटें, वो उनकी इंटेंसिटी नंबर से रिलेटेड है, फ्रीक्वेंसी एनर्जी से संबंधित, और उनको ले जाने का काम कौन कर रहा है? पोटेंशियल डिफरेंस। तो प्यारे बच्चों, इस तरह से हमने देखा तमाम छोटी-छोटी जो बेसिक बातें थी वो इस एक्सपेरिमेंट से हमारी समझ में आ गई। अब इन सभी को एक साथ हम लिख दें पॉइंटों में तो वो हमारे बन जाएंगे laws of photoelectric effect. लेकिन क्योंकि आज का लेक्चर थोड़ा लेंदी हो गया है, इसलिए laws of photoelectric effect हम नेक्स्ट लेक्चर में लिखेंगे इन्हीं पॉइंट्स को इसी कहानी के साथ, और ये सब कुछ आपको समझ में आ रहा होगा। तो प्यारे बच्चों, अगर ये सब कुछ आपको समझ में आ गया है और नए हैं तो फिर काम क्या करना है आपको समझ में आ गया होगा। तो दो चैनल जिनका डिस्क्रिप्शन में लिंक है वहाँ से आप इन्हें सब्सक्राइब कर लीजिएगा दोनों को। और अगर हमारे पुराने स्टूडेंट्स हैं, फिजिक्स लगातार पढ़ रहे हैं, तो प्यारे बच्चों इतना ज़रूर कर दें, अपने दूसरे जो साथी उनको शेयर कर दीजिए। और आप मुझे भी बता दीजिए आप कहाँ से बिलोंग करते हैं, आपको ये लेक्चर कैसे लगते हैं, कितनी आपकी हेल्प करते हैं। इससे क्या होता है कि हमें और ज़्यादा मोटिवेशन मिलता है आपके लिए, और ज़्यादा आपके सिलेबस से संबंधित, आपके मोटिवेशन से संबंधित और एग्ज़ाम प्रिपरेशन से संबंधित लेक्चर्स तैयार करने में। तो मिलते हैं लॉज ऑफ photoelectric effect के साथ नेक्स्ट लेक्चर में। तब तक आप सभी स्टूडेंट्स का बहुत बहुत धन्यवाद। अपना अच्छे से ख्याल रखिएगा।